वाहिगुरुजी का खाल सा वाहिगुरुजी की वते साखी राजा शिवनाब दखन दे वड़े वड़े शेहरा विच्चों दी हुन्दे होई शिटगुर नानक देव जी रासको मारी विखे समुंदर दे कंडे पहुंचे उत्थे केई बेडे लंका संगला दीपनु जारे सान गुरुजी अते पाई मर्दाना वी एक बेडे विच चडगे ए बेडा जित्थे पुझा उत्थे राजे शिवनाब दी राजदानी सी गुरुजी दा एक लहोर निवासी सीख पाई मानसुख व्यपार दे सबांद वीच संगला दीपचाया करदा सी ओ आम तवरते राजे शिवनाब नू नो भी मिल्या करदा सी राजे नू उसने गुरुजी बारे दस्या सी राजा पाई मानसुख दिया कलना तों बहुत परबावित होया सी आते उस दे मान विच गुरुजी नू मिलन लई बड़ी तांग अते खिच सी पाई मानसुख नू उसने कई वार ए बेंती कीती सी के ओग उसनू गुरुजी नाल मिलाए पर ओ राजे नू एहो दास दे सान के जिहडावी सच्चे दिलों गुरुजी नू मिलन दी खाहिश परगट करदा है गुरुजी हर हालत विच उसनू मिल दे हन मटाले पहुँच के गुरुजी आते पाई मर्दान्य ने एक बाग विच देरा जमाया उत्ते ओ रोज कीर्दन करदे अते सात सांग विच लोकानों पदेश दिन दे थोड़े समय विच ही बड़ी संगते कठी होन लाग गई इस बारे राजे शिबनाब नू भी पता लगगा के उस दे बाग विच एक बड़ी करनी वाले महात्मा ठेरेहान शिबनाब ने पर्खन वास्ते बढ़िया सुन्दर इस तरियां ते पदमणियां पेजिगा जेडियां गुरुजी सामने आके नचन लगियां पर गुरुजी अपने समाध्धी विच बैठे रहे उना इस तरियां दे नाचवाल कोई तया ना देता ओन इस तरियां हार के शिबनाब पास आगे ना जद राजे नू इस बारे पता लगगा ताँ ओ अपने पुत्तर आते पतनी नू लेके गुरुजी पास पहुंच गया गुरुजी दे दर्शन करके ओने हाल हो गया पार उस दे मान विचे एक शंका उठी के महापुर्श कोई ब्रामन है कोई जोगी है हिंदू है जा मुसलमान है इस दा कारण ए सी के गुरुजी ने अजीव परकारदा वेस तारण कीता होया सी ओना दा उपदेश हिंदूआं मुसलमाना आते जोगीयां तो पिन सी उना दी बाणी सब तो वक्री अते निराली सी ओपार्त दे उत्तर विचो आये सान परो दखनी बोली वी सपश्ट बोल रहे सान शिवनाब दे मान दी दूचिती नों समझ के गुरुजी ने फरमाया राजा शिवनाब ब्रामन ओ है जो ब्रामन दे ग्यान दा इश्नान करदा है हते परमातमा दे सिफ्तसला दे गीत गौंदा है सारा ब्रहमन एक हाट है जिस दा एक को एक शा करतार आप है आसी करतार दे नाम दे अभिलाशी बन जारी हैं पर मातमा दे प्यारया लई हिंदू मुसलमान इको हन, अते सारा संसार ही उना दा कर है। गुरुजी दा इयो पदे सुन के राजे शिवनाब्दी तसली हो गए के ओ महातमा गुरुनानक देव जी हन। ओ उनादे चारनी लग गया अते नामदान प्रापत करके गुरुजी दा सच्चा सिख बन गया गुरुजी वास्ते सात संग कारन ले उस आपने मेहलां दे नाल ही एक वड़ी तरमशाला बना देती जेकर तो हानु साथी ये वीडियो पसांद आई ते सुनू वद वद लाइक शेर अते सब्सक्राइब करें वाहिगुरुजी का खाल सा वाहिगुरुजी की फते